हेलो फ्रेंड्स विल्कॉम बैक टो माई चैनल गुड मॉर्निंग आज दिखिए बाहर का नाजारा सुबह सुबह का नाथ फोग था कि सुबह तो उठने का मानी नहीं कर रहा था बाहर का नाजारा देखके मन तो किया कि एक पर फीर से जाकर मैं कंबल में घुश जा हूं ले इतना सारा है सुची नहीं अब अगर गई तो सीधे साम कुठोंगी दीन खा तो पता ही नीचे लेगा कि दीन भी इसलिए मैं लग गई अपने काम में और उपर से जाड़ू पूरे मार करके और मैं नीचे आई हूं और इधर आजकल सोफा पर भूत सो रहा है क्योंकि ठीक से कवर लगा देंटे आए को यहां पर ना सो रहा है क्योंकि ठंड ही इतना ज्यादा है कि वस रूम में ही रहा है क्योंकि धाकर मैं सुबसवह जाड़ू मार करके और क्लीन कि क्योंकि इस सुबह का तो सबसे मुर्णिंग में सबसे पहले सभी के धरों में यही काम होता है जाड़ु मारना कितना भी घर साफ हो लेकिन फिर भी उसे जाड़ु मार कर साफ करते हैं पिर मैं बैट कर ने मुटर छिलने माइर बाला कर रखिए। मुटर। मैं इसे छिल कि सूची रख दूं और тип थीटूरा ने महीं सीटर थे सामीने यही पर मैं बैट कर कोई भी काम कर रही हूँ सबजी चलने मतर करason hai ज्या वी दियुक्छsmlden का यह कोई काम कर दी है। सारे मटर छील करके और मैं सोची से रखनों छील का हटा करके और साथ मैं सबजी भी काट ली और इसे मैं रख दे रही हूं फ्रीज में क्योंकि अभी मटर का मेरा कोई काम नहीं है और यह देखिए आलू, बींस, गाजर मैं काट करके इसका भुजिया मैं बनाओंगी और इस भुजिया मैं बनाओंगी बाद में पहले मैं दाल यहां पर बना रही हूं और छट पर मैं आज लकड़ी के चुले पर खाना बना रही हूं चाबल चखा करके और इसके बार मैं यहां पर बैटी हूं और आज अभी भी सुरी भागवान दर्सन नहीं दिया है यानि हमारे है ग्यारा बारा मुझे सुर्योदे हो रहा है अभी च्छत पर मैं आई सोची धूप में बैठ करके सुकून के साथ खाना बनाओंगी लेकिन यहां धूप तो ही नहीं लेकिन लक्डी चलाने के बाद सरी में बहुत अच्छा लगा नीचे तो जैसे लगा था डिफ्रेजर में है और अभी बाहर निकलके हैं डिफ्रेजर से चावल मेरा हो गया और मैं यहां पर बना रही है और देख रहे हैं टूटा हुआ है मेरा चुला भी अगर थोड़ा सा मिष्टिक हुआ तो सारा खाना स्वाहा हो जाएगा अगनी देव को सब संवर्पित हो जाएगा बहुत इस लिए करके मैं बना रही हूं कि यह चुला जंग लग गया था रखे रखे इसकी वजह से तूट गया है और लगडी पर मैं खाना इसलिए बना रही हूं कि मेरे इ अगन के मौसम में धूप में बैठकर खाना पकाना या फिर धूप में बैठकर खाना खाना बहुत अच्छा लगता है बहुत अच्छा लगता है बहुत अराम लगता है तूप में बैठकर लेगन धूप निकाली नहीं रहा है फिर मैं आई अशनान करके और इसके बाद मै लेकिने कपड़े पूरे नहीं थे तो मैं इसे डाल करके और मसी नहीं चराई छोड़ दी इसी तरह से ठंड का सीता में एक दम जारी है एक दम रूलाने वाली ठंड एक दम से कडाके की और ऐसी ठंड मुझे लग रहा है दो साल के बाद हमारे यहां पड़ रहा है फिर मैं आई रेडियो करके छट पर और धूप का मज़ा लेने के लिए लेकिन धूप ऐसा नहीं है यहां पर बिना स्वेटर परने में बैठी हूं और ठंड पूर लग रहा है हवा है धूप में बैठ करके आराम करने में आई लेकिन यहां पर तो और भी ज्यादा ठंड है दूप में आना मतलब की ऐसे नहीं आ सकते हैं बिना स्वेटर सॉल और आप नहीं रह सकते हैं धूप में भी धूप का मज़ा लेना है तो सब कुछ बहन कर रही आई अभी मेरे ख्याल से दू ब कुछ भी नहीं है फिर मुझे जाना है नीचे काम मेरा इंतिजार कर रहा है हेलो फ्रेंड्स वेल्कम है आप सब का मेरे चैनल पर कैसे आप सब गाई पच्छे होंगे सभी बारी नुएज बहुत जादा रहा था इसलिए मैंने सांड को म्यूट कर दी और धूप जादा तीखा तू नहीं है लेकिन अच्छा लग रहा है लेकिन हम उर्तों के नसीब कहां कि घंटों ब ले ले पहुत जादा लग रहा है और बीना स्वीटर करने सकते हैं एक सवीटर में सूजी है भी वाला मैं स्वीटर निकाल रही है और उसे ही पहनू ठाइब घंप अगर आप पतले स्वेटर पहने है और एक स्वेटर तोड नहीं रहा जाएगा और मैं तो दिन भर सॉल ब ठंड से बचाओ किजी, खुद का और साथ में, अपने फैमिली का घर में बच्चे है तो उनका, छोटे बच्चों का तो केर सबसे ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि उन्हें तो पता ही नहीं होता है, कि ठंड लगेगा या क्या होगा, उन्हें तो खेलने से मतलब होता है, तो समय तो सबसे ज़्यादा मचाव करना है, मुझे तो सबसे ज़्यादा टंज sabem, क्रीस का होता है, बाहर है तो, पता नहीं कैसे होगा, नहीं होगा, और सारे कप्डे मैं यहां पर रख दे रही हूं, तो तीन स्वेटर था मेरा, और से काम नहीं होता है, तो मैं सुची की, च तो सोची टौपी पहन लूगा और हैसा है कि मुझे आदत नही है टौपी पहनने का इसा लगा है चाभी गुली कि तौपी नहीं आता है टौपी बहुत पहनने करिये और टौपी नहीं पहनने के वज़ा सही मैं सौल ओड़ी रहती हूँ दिन भर जो कि कान में ठंड लगता है तो मैं जल से ढखती हूँ और एभी मैं ज्यादा दिर नहीं पान सकती हुँ थेज़र नहीं इसे इतार फेकर नहीं है पानने का और मुझे रहा ही नहीं जाता है इतारा से पान कर देए फिर मैं सोची कि चलो ड्रेसिंग टेबल है इसे मैं साफ कर दे हूँ काफी डेस्ट पढ़ गया है और और कोई काम तो हो सकता नहीं इस टाइम में तो मैं इसे ही साफ करने वा लगी हूँ और काफी गंदा है देखिए ड्रेसिंग टेबल क्लीन करने के बाद मैं सोची कि चलो एक टेबल है चबी का मैं इसे भी ठीक कर दूँ जेकिन ऐसा है कि चबी या फिर क्रीस दोनों मुझे अपना समान चुने ही नहीं देते हैं कि नहीं मैं कर लूँगा चबी बोलेगी मैं कर लूँगी और मुझे लगा क पता नहीं टाइम नहीं मिल रहा है इसलिए यह नहीं कर रही है तो मैं ही कर देती हूँ इन लोग को लगता है कि जैसे मैं इन लोग का समान कहीं फेक दूँगी और मुझे आदत है कोई भी टूटा-फूटा समान मुझे लगता है कि उठा कर फेको कबार है इसलिए इन लो सेव पपड़ी मतलब इसे जो भी बोले भेल पूरी क्या पूलते हैं मुझे नहीं पता है आप सब क्या बोलता है इसे मैं इसे पपड़ी बना करके रखी थी और अलू उबला हुआ डाल रही हूं और इसमें उपर प्याज और साथ में हरी मिर्च कटा हुआ है और सेव इसे उपर से और इसमें डालेंगे तुमेटो केचप और ए खाने में बहुत टेस्टी होता है मार्कट जाने के कोई जरूरत नहीं है घर में ही इस तरह से बनाए मैं पपड़ी बनाई थी और उस पपड़ी को चाहे आप चाट बना करके खाए या फीर बेल पूल थोड़ा सा इ हैं गुलगपपा और देखे खाने में बहुत टेस्टी लगा बहुत अच्छा बना है और मैं चवी कोई बोल रहे हैं तुम भी खा करके देखो कैसा बनाई है फिर मैं चली ठंड इतनी ज्यादा है कि जिसे चाय पीने की आदत नहीं हो भी चाय पीने लगा यानि मैं चाय और भी चवी ऑर ceux इthm बहुत पे अदो ही कब बना रहे हैं कि इसके पापा जे भी नहीं आया है औो लेट्से आते हैं तो जब आते हैं तब ही छाय पीते हैं च्ड़ाइ बना करके और चली रहा गर्मा गर्म चाय पीने है तो फ्रैंस आप से मेरे पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सेर कीजिए और अगर फेस्बूक पेज से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कीजिए और मेरा चाय बन चुका है और बाहर बैठ करके हम लोग चाय कान अंद लेते हैं और क्योंकि सरदी बहुत ज़्यादा है और ऐसा है कि हमारे यहां भी सबको सब्सक्राइब हो गया, मतलब यह सरदी अगर एक को हो तो सबको होगा ही और इस तरह से गला में भी खरास हो गया है, चबी को भी मिजे भी और साथ में इसके पापा जी को मतलब पहले नहीं ही हुआ था तो एक को हुआ तो सबको होना जरूरी ही है इसलिए सरदी जो काम से बचे हैं और यह अध्रक वाली चाय है अद्रग वाली चाय काफी फैदे मंद होता है ठंड में और खास कर गली की खरास में तो फ्रेम्स आप सबसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए बलोग के साथ तब तक के लिए बाए टाटा सी यू